आज के वीडियो में संघ echinodermata के बारे में संपूर्ण जानकारी चित्र सहित आपको समझाएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले echinodermata शब्द का अर्थ समझ लेते हैं। तो देखिए, echinodermata में इकाइनस का अर्थ है स्पाइनी। इकाइनस का अर्थ क्या हुआ? स्पाइनी। और स्पाइनी का मतलब होता है कांटेदार। और जो डर्मेटा है यानी डर्मा है, डर्मा का अर्थ होता है स्किन अर्थात त्वचा, मतलब कांटेदार त्वचा वाले जंतु। क्या हुआ इसका अर्थ? कांटेदार त्वचा वाले जंतु। अर्थात इस संघ के सभी जंतुओं की त्वचा कंटकीय होती है अथवा इनकी स्किन स्पाइनी होती है। चलिए अब इनके प्रमुख लक्षणों को समझा देते हैं, अर्थात जनरल कैरेक्टर्स को जान लेते हैं। तो पहला लक्षण है, इस संघ के सभी जंतु समुद्री जल में पाए जाते हैं या मैरीन वाटर में पाए जाते हैं। अर्थात इस संघ में केवल समुद्री जंतु ही पाए जाते हैं, यानी इस संघ में जितने भी जंतु हैं वह केवल समुद्र में ही पाए जाते हैं, बस और कहीं नहीं। फिर दूसरा पॉइंट है, इनका शरीर बहुकोशिकीय व त्रिस्तरीय होता है। लार्वा अवस्था में सममित द्विपार्श्वीय होती है या बाइलेटरल होती है, परंतु कायांतरण के बाद यह पंचतयी अरीय सममित में बदल जाती है। तो इसका अर्थ यह हुआ कि शरीर में बहुत सी कोशिकाएं पाई जाती हैं या बहुत सी सेल्स जो होती हैं वो मिल करके पूरे शरीर का निर्माण करती हैं। और त्रिस्तरीय का मतलब है कि तीनों जननिक स्तर, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीसोडर्म, इन तीनों स्तरों से मिलकर इनका शरीर बना होता है। और लार्वा अवस्था में द्विपार्श्वीय सममिति का मतलब है कि जिन जंतुओं के शरीर को बीचों बीच से काटने पर दोनों अर्धांश भाग समान आते हैं, बराबर आते हैं, उसे ही द्विपार्श्व सममित अथवा बाइलेटरल सिमेट्रिकल कहा जाता है। और फिर है आगे, कायांतरण में पंचतयी अरीय सममित। तो इसका अर्थ है जिन जीवों के शरीर को एक से अधिक भागों में काटने पर, यानी एक से अधिक व्यासों से काटने पर सभी अंग समान आते हैं, उसे ही अरीय सममित या रेडियल सिमेट्री कहा जाता है। जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है, इसे ही रेडियल सिमेट्री कहते हैं। अब यदि इस पर प्रश्न पूछा जाए कि एक जंतु जिसमें वयस्क अरीय सममित दिखाता है लेकिन लार्वा द्विपार्श्व सममित प्रदर्शित करता है, ऐसा किसमें होता है? अगर संघ लिखा है तो बताएंगे echinodermata संघ में होता है। अगर जंतु लिखा है तो एस्ट्रियास में होता है, या एस्ट्रियास को तारामीन भी कहा जाता है, या सितारा मछली भी उसे कहा जाता है, और अंग्रेजी में स्टार फिश के नाम से जाना जाता है, क्योंकि मैंने पहले ही बताया था कि echinodermata संघ के जंतुओं में लार्वा अवस्था में द्विपार्श्व सममित होती है अथवा लार्वल स्टेज में बाइलेटरल सिमेट्री होती है, लेकिन वयस्क अवस्था में अरीय सममिति या रेडियल सिमेट्री होती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट लेते हैं, त्वचा कंटकीय होती है अथवा स्पाइनी होती है, जिसमें कैल्शियमी कंटक पाए जाते हैं। मतलब त्वचा जो होती है, त्वचा पर कैल्शियम कार्बोनेट के कंटक पाए जाते हैं, स्पाइंस पाए जाते हैं। चूंकि त्वचा पर कंटक पाए जाते हैं इसीलिए इन्हें इकाइनोडर्म बोला जाता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, इनमें स्पष्ट शीर्ष नहीं पाया जाता है, यानी स्पष्ट रूप से सिर नहीं होता है, या इनमें सिर का निर्माण अनुपस्थित होता है, सिर नहीं पाया जाता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, इनका शरीर विभिन्न आकृतियों का होता है, जैसे तारे जैसा होता है, तारे नुमा, बेलनाकार होता है या फूल नुमा होता है। शरीर पर मुखीय तथा अपमुखीय दोनों सतहें पाई जाती हैं, ओरल और एब ओरल दोनों सरफेस पाई जाती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, चलन नाल पादों द्वारा होता है या ट्यूब फीट के द्वारा इसमें लोकोमोशन होता है। मतलब इन जंतुओं में वाटर वैस्कुलर सिस्टम अथवा जल संवहन तंत्र से जुड़ी खोखली संरचनाएं पाई जाती हैं। जो वाटर वैस्कुलर सिस्टम है, जो जल संवहन तंत्र है, उससे जुड़ी खोखली संरचनाएं होती हैं, उन्हें ही ट्यूब फीट कहा जाता है, ट्यूब फीट। और इकाइनोडर्म इन्हीं नालपादों या ट्यूब फीट के द्वारा चलते हैं, गमन करते हैं या गति करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, विशिष्ट प्रकार का जल परिवहन तंत्र या वाटर वैस्कुलर सिस्टम पाया जाता है, अर्थात एम्बुलेक्रल तंत्र पाया जाता है, एम्बुलेक्रल तंत्र। अब यदि प्रश्न पूछा जाए कि जल संवहन तंत्र किसका लक्षण है, तो बताएंगे echinodermata संघ के जंतुओं का विशिष्ट लक्षण होता है जल संवहन तंत्र या वाटर वैस्कुलर सिस्टम। और इस तंत्र से संबंधित मैड्रिपोराइट द्वारा जल प्रवेश करता है, इस तंत्र से संबंधित मैड्रिपोराइट के द्वारा जल प्रवेश करता है और ट्यूब फीट अथवा नालपाद चलन या लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, श्वसन बरसी डर्मल ब्रांकियाई या पेपेली के द्वारा होता है। यानी श्वसन किससे होता है, रेस्पिरेशन किससे होता है, तो बरसी के द्वारा, डर्मल ब्रैंकियाई के द्वारा होता है। डर्मल ब्रैंकियाई का मतलब होता है कि चर्म रंध्रों के द्वारा और पेपुली के द्वारा या पेपुली के द्वारा होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, वास्तविक एंटेरोसील देह गुहा पाई जाती है, यानी इनमें जो देह गुहा होती है वो वास्तविक देह गुहा पाई जाती है, या कह लीजिए कि इनमें सत्य गुहा पाई जाती है, सत्य जो पेरिटोनियम से घिरी होती है और इसी से तीन विशिष्ट तंत्रों का निर्माण होता है। नेक्स्ट पॉइंट है उत्सर्जन अंगों का अभाव होता है, यानी इसमें एक्सक्रीटोरी ऑर्गन नहीं पाए जाते हैं, उत्सर्जन अंग एब्सेंट होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है तंत्रिका तंत्र और संवेदी अंग कम विकसित होते हैं। जो नर्वस सिस्टम है, जो सेंसरी ऑर्गन है, ये कम डेवलपमेंट होते हैं, कम इनका डेवलपमेंट होता है, कम विकसित होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हीमल तंत्र पाया जाता है। हीमल तंत्र क्या है? तो हीमल तंत्र मतलब परिसंचरण तंत्र, मतलब सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, तो हीमल तंत्र इसमें पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है पाचन कोशिकीय प्रकार का होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर टाइप पाचन होता है, पोषण होता है इसमें। फिर नेक्स्ट पॉइंट है जंतु एक लिंगी होते हैं, और एक लिंगी ऐसे जंतु जिनके अलग अलग शरीरों में नर और मादा जनन अंग पाए जाते हैं, एक लिंगी जंतु कहलाते हैं, यूनिसेक्सुअल होता है। नेक्स्ट पॉइंट है निषेचन बाह्य होता है। बाह्य निषेचन का क्या मतलब है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन का क्या मतलब है? तो जब नर और मादा युग्मक का संलयन मादा के शरीर के बाहर होता है तो उसे ही बाह्य निषेचन कहा जाता है। अर्थात जब अंडाणु व शुक्राणु का आपस में मिलन जो होता है वो शरीर से बाहर होता है तो उसे ही बाह्य निषेचन कहा जाता है। बाह्य निषेचन क्या है, अंतः निषेचन क्या है, इन पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है पुनरुद्भवन की अत्यधिक क्षमता पाई जाती है, यानी इनमें रीजनरेशन की अत्यधिक क्षमता होती है। और रीजनरेशन होता क्या है, जैसे उंगली कट गई तो फिर से उगाए, इनके शरीर का कोई भी अंग कट जाता है तो फिर से बन जाता है, फिर से उग आता है, उसे ही पुनरुद्भवन कहा जाता है या रीजनरेशन कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है परिवर्धन अप्रत्यक्ष होता है, इनडायरेक्ट होता है। तो इस संघ के विभिन्न वर्गों में जो लार्वल स्टेज होती हैं वो कौन-कौन सी हैं, बाइपिनेरिया या ब्रैकियोलेरिया है, ऑफियोप्लूटस है, प्लूटस है, इकाइनोप्लूटस है, डालियोलेरिया है, आरियोकुलेरिया है। ये जितने भी मैंने बताए हैं ये सब लार्वल स्टेज होती हैं। संघ echinodermata के किसी भी, यानी बहुत सारे जो वर्ग बांटे गए हैं उन सभी में मैंने बताया है कि कौन-कौन से लार्वल स्टेज पाई जाती हैं। बाइपिनेरिया या ब्रैकियोलेरिया, ऑफियोप्लूटस, प्लूटस, इकाइनोप्लूटस, डालियोलेरिया, आरियोकुलेरिया। कहने का मतलब ये हुआ कि इनके जीवन काल में रोमाभ युक्त लार्वा होते हैं, रोमाभ युक्त। तो ये लार्वा अवस्थाएं पाई जाती हैं, डिंभक अवस्थाएं पाई जाती हैं। और इनके जो लार्वा होते हैं, जो डिंभक होते हैं, उनमें कायांतरण होता है, मेटामार्फोसिस पाई जाती है। चलिए अब इस संघ के कुछ प्रमुख उदाहरण को देख लेते हैं। तो सितारा मछली अथवा इसे स्टार फिश के नाम से जाना जाता है अथवा इसे ही एस्ट्रियास भी बोला जाता है। फिर इकाइनस, आफियोथ्रिक्स, एंटीडॉन या समुद्री लिली और समुद्री खीरा भी इसी में आते हैं, ब्रिटल स्टार वगैरह भी। चलिए अब इस संघ का वर्गीकरण देख लेते हैं, अर्थात क्लासिफिकेशन ऑफ echinodermata को समझ लेते हैं। तो संघ echinodermata को पांच वर्गों में बांटा गया है, पांच। पहला है एस्टोराइडिया। एस्टोराइडिया के अंतर्गत एस्ट्रियास आती है। एस्ट्रियास यानी तारा मीन यानी सितारा मछली इसी के अंतर्गत आती है या इसी वर्ग में आती है। फिर दूसरा है ओफियोराइडिया। ओफियोराइडिया में क्या होता है? तो ओफियोराइडिया के अंतर्गत ब्रिटिल तारा आता है, ब्रिटिल स्टार आता है, ओफियोथ्रिक्स जिसको बोला जाता है। फिर अगला है इकाइनोइडिया। इकाइनोइडिया भी कौन सा आता है? तो इकाइनोइडिया के अंतर्गत इकाइनस आता है, जिसे समुद्री अर्चिन कहा जाता है। फिर है होलोथ्यूरिया। तो होलोथीरिया के अंतर्गत सी कुकम्बर यानी समुद्री खीरा आता है। फिर नेक्स्ट है क्रीनॉइडिया। तो क्रीनॉइडिया के अंतर्गत एंटीडान अथवा पक्ष तारा आता है, पक्ष तारा। यहीं पर आपको बता दें कि ये जो वर्ग इकाइनाडिया है, इकाइनाडिया वर्ग में इकाइनस अथवा समुद्री अर्चिन आता है और इसी जैसे जंतु इसमें पाए जाते हैं। इसमें चबाने का विशेष अंग होता है, चबाने के लिए विशेष अंग इस जंतु में पाए जाते हैं, जिसे अरस्तु की लालटेन कहा जाता है, अरस्तु की लालटेन। और यह अंग चबाने के अलावा चलने में भी सहायता करता है, लोकोमोशन में भी हेल्प करता है। अब यदि पूछा जाए कि इसे अरस्तु की लालटेन क्यों कहा जाता है, तो इसका आकार ग्रीक के प्राचीन समुद्री जहाजों की लालटेन जैसा होता है, इसीलिए इसको अरस्तु की लालटेन कहा जाता है। चलिए अब इन जंतुओं की संरचना, इनके बारे में डिटेल से समझा देते हैं। तो पहला है स्टार फिश, और स्टार फिश के बारे में बहुत सारी चीजें पूछी जाती हैं, तो संक्षिप्त रूप से इस वीडियो में जानते हैं, उसके बाद डिटेल से नेक्स्ट वीडियो में आपको समझाएंगे। तो ये जो स्टार फिश है, इसे तारा मछली के नाम से जाना जाता है, या इसे ही तारा मेन कहा जाता है, या इसे ही एस्ट्रियास भी बोला जाता है। यह समुद्र की पथरीली तथा कीचड़ वाली सतह पर पाई जाती है। जो कीचड़ युक्त सतह होती है उसी पर तैरती हुई पाई जाती है। और इसके शरीर के बीच वाले भाग में एक केंद्रीय बिंब होता है। जो शरीर का बीच वाला भाग होता है उसमें एक केंद्रीय बिंब होता है जिससे पांच भुजाएं निकलकर तारे जैसी संरचना बनाती हैं। पांच भुजाएं निकली हुई हैं और तारे जैसी संरचना बना रही हैं, इसीलिए इसे सितारा मछली कहा जाता है, क्योंकि तारे जैसी संरचना बनाती है, इसीलिए क्या कहते हैं, सितारा मछली कहा जाता है। और प्रत्येक भुजा पर दो जोड़ी नाल पादों की कतारें होती हैं। हर एक भुजा पर देखिए दो जोड़ी नाल पादों की कतारें हैं। और आपको बता दें कि शरीर की जो निचली सतह होती है, निचली सतह पर मुख और ऊपरी सतह पर गुदा द्वार पाया जाता है। नीचे की सतह पर मुख है, ऊपरी सतह पर गुदा द्वार आपको दिख रहा है। और यह छोटे-छोटे कीड़ों, लार्वा और सीपों का भोजन करती है। छोटे-छोटे कीड़ों को खा जाती है, लार्वा को खा जाती है और सीपों को भी खा जाती है। यदि इसका शरीर किसी घटनावश कट जाता है, टूट जाता है, तो प्रत्येक कटा हुआ भाग पुनरुत्पादन द्वारा स्टारफिश में फिर से विकसित हो जाता है, यानी वो कटा हुआ भाग फिर से बन जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि रीजनरेशन की पावर इसमें अत्यधिक पाई जाती है। फिर नेक्स्ट है समुद्री खीरा अथवा सी कुकम्बर। तो यह समुद्र की तली में पाया जाता है और इनका शरीर लंबा व बेलनाकार होता है और त्वचा चमड़े के समान होती है, जैसे चमड़ा होता है। मुख ऊपरी सिरे पर स्थित होता है तथा 10 स्पर्शिकाओं या टेंटिकल्स के द्वारा घिरा रहता है। स्पर्शिकाएं भोजन ढूंढने व पकड़ने का कार्य करती हैं और इन जंतुओं में पुनरुत्पादन की अपार क्षमता पाई जाती है, रीजनरेशन की अपार क्षमता पाई जाती है और इसमें लैंगिक प्रजनन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है।
तो आज के अंक में इतना ही। आशा है आप सभी लोगों को वीडियो समझ में आया होगा, पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।